आज मैं आपके लिए एक बहुत ही डिलिशियस साउथ इंडियन टी टाइम स्नैक की रेसिपी लेकर आए हूँ अप्पे की रेसिपी इसे पनियरम भी बोला जाता है और इसके लिए एक स्पेशल पैन आता है अप्पे पैन जिसमें बहुत सारी कैविटीज होती है और यह उस आए देखते हैं इस डिलिशियस आइंड क्रिस्पी रेसिपी बनाने के लिए हमें किन-किन इंग्रीडियेंट्स की जरूरत है और इसकी रेसिपी क्या है इसे बनाने के लिए हमें चाहिए समोलीना एक कॉप ऑई जिसे हम अतड़के में भी यूज करेंगे और बाद में हम ग्रीन चिली आप इसे टोटली एवाइट भी कर सकते हैं अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप इसे जादा भी कर सकते हैं हाफ भीट रूट ग्रेट दो टेबल स्पून ग्रेट बॉटल गाट या गिया अनियन एक साइनली चॉप्ट कैरेट एक ग्रेट चॉप्ट करिंडर लीव वन टेबल स्पून मसाले में हमें हमें चाहिए हींग एक पिंच एक चमच चन दाल एक चमच उड़त दाल एक चमच मस्टर सीड एक चमच किमिन सीड बेकिंग सोड़ा 1.5 टीज़ पूँण बेट चिली पौडर 2.5 टीज़ नमख स्वाद अनुसार ड्रायट करी लीव आप चाहें तो अब इसके अंदर हम अपनी वेजिटेबल्स टालेंगे चॉप्ट कैपसिकम उसी के साथ हम डालेंगे ग्रेटिट कैरेट्स चॉप्ट अनियन्स ग्रेटिट बॉटल गार्ड और कॉरेंडर लीवस अब इन इंग्रीडियंट्स को हलके से मिक्स कर लेंगे ग्रेटिट बीट रूट हम एंड में डालेंगे अभी नहीं डालेंगे और अब इसमें हम डालेंगे अपनी कर्ड इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए अब इसमें हम पानी डालेंगे अज रिक्वाइड मैंने इस मिक्स्टर में अभी मैंने आदा ग्लास पानी डाला है सूजी से जब हम बनाते हैं तो उसे रेस्ट करवाना भी जरूरी होता है क्योंकि सूजी जो है वो पानी सोख लेती है और फूलती है सेमुलीना का बैटर अल्मोस्त तयार है अब इसको हम रेस्ट करवाएंगे दस मिनट तक के लिए और उसके बाद अगर इसमें पानी ये गाड़ा हो जाएगा पानी सोख लेगा तो हम इसमें पानी ओडालेंगे जितना हमें चाहिए होगा एक तड़के पैन में तेल गरम होने के लिए रख दिया है और अब इसमें हम डालेंगे करी लीव्स अब इसमें हम डाल देंगे मस्टर सीट्स एंड क्यूमिन सीट्स जब यह स्प्लेटर करना स्टार्ट कर देगा तो इसमें हम उड़त दाल और चना दाल भी डाल देंगे अब इसमें हम हींग डालेंगे और चॉप्ट पिकर्ड ग्रिन चीलिस डालेंगे तड़का तयार है गैस फ्लेम बंद कर देंगे हम और इसे ठंडा करकर अपने सूजी के मिक्स्टर में डालेंगे देखिए बैटर हमारा गाड़ा हो चुका है अब इसमें हम अपना ठंडा क्या हुआ तड़का डालेंगे सबसे पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम डालेंगे इसमें नमक, स्वादानुसार और लाल मिर्च पाउडर अच्छे से इसे मिक्स कीजिए और अगर आपको लगे कि इसमें पानी की रिक्वाइमेंट है तो आप पर पानी भी इसमें एड़ कर दीजिए और अच्छे से मिक्स करके एक स्मूथ कंसिस्टंसी का इडली लाइक बैटर बना लीजिए अप्पे पैन को हमने गरम होने के लिए रख दिया है अब इस अप्पे पैन के हर कैविटी में थोड़ा सा तेल डाल कर उसको अच्छे से ब्रश से ग्रीस कर लीजिए अब बनाने से बिल्कुल पहले हम इसमें डालेंगे ग्रेट बीट रूट और साथ में हम डालेंगे बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब अपने बैटर को हम हर कैविटी में स्पून की हल्प से पोर कर देंगे खाने में बहुत ही डिलिशियस लगते हैं यह और बैटर इनका अल्मोस्ट इडली लाइक ही होता है जैसे रवा इडली का बैटर होता है उसी तरह से इसका बैटर भी बनता है अब इसको दो से तीन मिनट मीडियम आज पर ढखक कर पकाएंगे अब इनकी एक साइड क्रिस्प हो चुकी है अब इन्हें वन बाई वन हम फ्लिप करके दूसरी साइड से भी इनको पकाएंगे लेकिन उससे पहले हम इस पे थोड़ा सा ओयल डिजल करेंगे देखिए अब दूसरी साइड पे भी ओयल हलका हलका लगा देंगे अगर आपको ज्यादा ओयल नहीं चाहिए तो ब्रश इस बेस्ट ऑप्शन तो यूज क्योंकि इससे आप हलका हलका सब जगा एपलाई कर सकते हो इस तरह से इने फ्लिप करके दूसरी साइड भी तो तीन मिनट तक पका लीजिए और फिर हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे हमारे कृप्षपी रवा वजिटेबल अपे बनकर तैयार हो चुक है इसे महने सर्व किया है तो आप इसे और आप चाहें तो इसे बच्चों को टिफिन बॉक्स मों भी बैक करके दे सकते हैं इसमें बहुत सारी वेजिस रली होगे हैं तो वो उनके लिए बहुत ही healthy और delicious होगे I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई है तो इसे ज़रूर शेयर कीजिए और जाद साथ लाइक कीजिए और इस तरह की और भी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मैं आपके पस लोटूंगी एक नई वीडियो और एक नई रेसिपी के साथ तिल देन बाबाई